बच्चों, welcome to this video lecture. आज की इस वीडियो लेक्चर का फर्स्ट टॉपिक हमारे पास है magnetic field due to a current carrying, magnetic field due to a current through a circular loop. इस पेज का कंप्लीट स्क्रीनशॉट आप ले सकते हो और उसके बाद मैं आपको ये complete page line wise line समझा देता हूँ। तो इस टॉपिक में हम डिस्कस करने वाले हैं magnetic field due to current through a circular loop. इससे पहले जो वीडियो आई थी हमारी उसमें हमने डिस्कस किया था magnetic field due to current through a straight conductor. अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो आप पहले वो वीडियो देख लीजिए और उस वीडियो के अंदर जो कंटेंट आपको दिया गया है पहले वो समझ लीजिए, क्योंकि उस कंटेंट का भी यहाँ पर यूज़ होने वाला है। कैसे यूज़ होने वाला है अब आप समझने की कोशिश करना। मेन हमारे पास ये डायग्राम है, ये इसका कुछ कंस्ट्रक्शन पार्ट है, ये कुछ थ्योरी के पॉइंट्स हैं। तो मेन हमारे पास ये डायग्राम है, तो आपको ये डायग्राम समझना है। इस डायग्राम के अंदर आप स्ट्रेट कंडक्टर वाला पार्ट ही यूज़ करोगे। कैसे करोगे ध्यान से देखो। पहले हमारे पास ये स्ट्रेट कंडक्टर है, ठीक है। फिर हमने क्या किया, उसे एक यू शेप के अंदर कन्वर्ट कर दिया, यू शेप के अंदर कन्वर्ट कर दिया और उसके अंदर हम क्या करेंगे, कार्डबोर्ड को इंसर्ट करेंगे। ये हमारे पास क्या है, कार्डबोर्ड। यहाँ पर टू होल्स आपने किए और इसकी हेल्प से आप इस तरह से ये स्ट्रेट कंडक्टर जो कि आपने एक सर्कुलर लूप के अंदर कन्वर्ट करना है। अभी ये हाफ सर्कल है, कंप्लीट सर्कल नहीं हुआ, लेकिन ये स्ट्रेट कंडक्टर को आपने एक तरह से हाफ सर्कल में कन्वर्ट किया, उसके अंदर ये कार्डबोर्ड को इंसर्ट किया इस तरह से, और फिर आप क्या करोगे, इसे बैटरी से कनेक्ट कर दोगे। तो जो आपके पास ये डायग्राम नज़र आ रहा है वो एक्चुअली में डायग्राम बिल्कुल ऐसा नज़र आएगा, ठीक है। तो आपको डायग्राम क्लियर हो गया है कि डायग्राम कैसे बनेगा आपका। और इसके अंदर है हुआ क्या है, एक स्ट्रेट कंडक्टर को हमने सर्कुलर लूप के अंदर कन्वर्ट कर दिया। सर्कुलर लूप कह सकते हो आप इसे, या सर्कुलर कॉइल भी आप इसे कह सकते हो, ठीक है। तो अभी हम इसका देख लेते हैं कंस्ट्रक्शन पार्ट। कंस्ट्रक्शन पार्ट में आपके पास है टेक ए रेक्टेंगुलर कार्डबोर्ड, ये रहा आपके पास rectangular cardboard sheet and drill two holes, two fine holes in it separated by a finite distance from each other. जैसे कि हमने यहाँ पर आपको बताया था, ये आपके पास कार्डबोर्ड शीट है, इसके अंदर आपने टू होल्स को आपने करना है और होल्स इस तरह से आपने देखने हैं कि ये सर्कुलर को कॉइल इसके अंदर इंसर्ट होगी। उसके बाद insert a circular loop of copper wire through these holes normal to the plane of the paper, ठीक है। जैसे मान लो आपके पास ये है, इस तरह से जो जो लूप आपके पास जाएगी वो इस तरह से जाएगी, normal to the plane of the paper. Connect the end X and Y, ये हमारे पास एक्स एंड वाई हमारे पास एंड बन जाएंगे और हम इस सर्कुलर वायर के जो एंड है उन्हें हम जोड़ देंगे बैटरी से, 12 वोल्ट की बैटरी से। एक की कैपिटल के अवेलेबल एयर वेरिएबल रेसिस्टेंस, ये रहा हमारे पास वेरिएबल रेसिस्टेंस, ये इसे हम बोलेंगे variable resistance, and an ammeter as shown in the figure. ये रहा हमारे पास एमीटर और हमने इसे इस तरह से ज्वाइन करना है। तो ये कंस्ट्रक्शन पार्ट है, ये इसका डायग्राम पार्ट है। दोनों ही पार्ट इंपॉर्टेंट है। कंस्ट्रक्शन पार्ट मैक्सिमम टाइम नहीं पूछा जाता तो आप लोग इसे आ, नहीं लिखोगे तो भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन अगर वो आपसे पूछ लेता है कंस्ट्रक्शन भी लिखो तो आपको ये पॉइंट्स यहाँ पर देने ज़रूरी हैं। डायग्राम मस्ट है, डायग्राम बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो अब बात आती है हमने इसको कैसे समझना है। तो हम क्या करेंगे, sprinkle iron filing uniformly on the cardboard sheet. हम आयरन फाइलिंग को इस कार्डबोर्ड शीट के ऊपर स्प्रेड कर देंगे यूनिफॉर्मली किसी भी, ठीक है। उसके बाद हम क्या करेंगे, प्लग the key, हम यहाँ पर की को प्लग करेंगे ऑन कंडीशन में, जिसकी वजह से क्या होगा, करंट प्रोड्यूस होगा। Plug the key to close the circuit so that a current I, capital I, begin to flow through the circular loop. यहाँ पर हम की को ऑन कंडीशन में कर देंगे। ऑन कंडीशन में से होगा, करंट फ्लो करना स्टार्ट करेगा। करंट कैसे फ्लो करेगा, from positive terminal to negative terminal. Conventional current की हम बात करते हैं, हमेशा हमेशा आपने ध्यान रखना है, इलेक्ट्रॉनिक करंट की बात हम यहाँ पर नहीं करते। उसके बाद यहाँ पर सब जगह क्या होगा, आयरन फाइलिंग आपका स्प्रेड हो जाएगा। तो क्या होगा, जेंटली टैप, थर्ड पॉइंट में क्या है, gently tap the cardboard of a few times. आपने क्या करना है, सिर्फ टैप करना है कार्डबोर्ड शीट को। उसके बाद क्या होगा, जो आयरन फाइलिंग है वो अपने आप इस तरह से कॉन्सेंट्रिक सर्कल की फॉर्म में अपने आप अरेंज हो जाएंगे, इस तरह से कॉन्सेंट्रिक सर्कल की फॉर्म में अरेंज हो जाएंगे। Gently tap the cardboard a few times, iron filing arrange them in a definite pattern on the cardboard. This pattern give the magnetic field line pattern. यानी कि जो ये आपके पास आयरन फिलिंग है जिन्होंने अपने आप को अरेंज कर लिया कॉन्सेंट्रिक सर्कल में, आप इन्हीं लाइनों को क्या करोगे, डार्क कर दोगे, सॉलिड लाइन में कन्वर्ट कर दोगे, और यही आपके पास क्या बनेंगी, मैग्नेटिक फील्ड लाइंस बनेंगी for current carrying current carrying circular loop. ठीक है, दोबारा देख सकते हो आप वीडियो को एक बार कि हमारे पास क्या है, magnetic field due to current through a circular loop. आपको एक डायग्राम बनाना पड़ेगा। डायग्राम में क्या है, एक स्ट्रेट कंडक्टर ही है, स्ट्रेट कंडक्टर को आपने सर्कुलर लूप के अंदर बैंड कर दिया। बैंड करने के बाद उसके दो एंड बनेंगे, एक्स एंड वाई। उस एक्स एंड वाई को आपने बैटरी से कनेक्ट कर दिया है, एमीटर से, स्विच से। ये आप इसके सिर्फ और सिर्फ एक्स्ट्रा पार्ट हैं, मेनली तो हम उसे डायरेक्ट बैटरी से जोड़ रहे हैं। और बैटरी से जोड़ने के बाद करंट फ्लो करेगा। करंट फ्लो करने पर दिस करंट कैरिंग वायर या this current carrying circular loop like straight conductor now behave as a magnet. और मैग्नेट होगा तो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस होंगी। तो सर्कुलर के अंदर आपके पास मैग्नेटिक फील्ड लाइन कैसी होंगी, इस तरह से कॉन्सेंट्रिक सर्कल की फॉर्म में होगा। आपको अगर याद हो तो फर्स्ट वीडियो हमने डिस्कस किया था, स्ट्रेट कंडक्टर में भी क्या था, स्ट्रेट कंडक्टर में भी आपके पास कॉन्सेंट्रिक सर्कल ही थे, लेकिन वहाँ पर आपके पास क्या था, स्ट्रेट कंडक्टर में एक ही पार्ट आ रहा था। यहाँ पर क्या है, इस तरह से चेंज करने इसके दो पार्ट बन गए। तो यहाँ पर क्या होगा, इस तरह से दो बार आपके पास मैग्नेटिक फील्ड लाइंस आपको मिल जाएंगी। बिल्कुल सिंपल सी बात यहाँ पर है। तो जैसे कि आपने यहाँ पर इस डायग्राम के अंदर यहाँ पर आपने देख लिया। अब चलते हैं इसके नेक्स्ट पार्ट पर। नेक्स्ट पार्ट में क्या है, जैसे ही हम मैग्नेटिक फील्ड लाइंस को फाइंड आउट कर लेते हैं तो उसका, उसके बाद जो हमारा टारगेट होता है वो होता है direction of magnetic field line. तो direction of magnetic field lines can be find out by applying right hand thumb rule. जैसे हमने स्ट्रेट कंडक्टर में right hand thumb rule apply किया था, वैसे ही यहाँ पर भी हम right hand thumb rule apply करेंगे और जो डायरेक्शन है वो हमें पता लग जाएगी। जैसे यहाँ पर है हमारे पास सर्कल, कॉन्सेंट्रिक सर्कल, हमें यहाँ पर डायरेक्शन फाइंड आउट करनी है। तो डायरेक्शन कैसे पता लगेगी आपको, राइट हैंड थंब रूल से। राइट हैंड थंब रूल आपको पता है क्या है, हमने फर्स्ट वीडियो में डिस्कस किया था, और इसलिए मैं वो कह रहा हूँ कि आपको फर्स्ट वीडियो का कंटेंट भी आपको पता होना चाहिए सेकंड वीडियो के लिए। तो वहाँ पर हमने क्या किया था, राइट हैंड थंब रूल की डेफिनेशन क्या पढ़ी थी, holding a straight conductor, current carrying straight conductor in your right hand in such a way thumb give you the direction of current and curling of finger give you the direction of magnetic field lines. तो हम यहाँ पर उसे अप्लाई करेंगे। यहाँ पर आप इसे अब दो बार अप्लाई करोगे, बस पॉइंट ये है। लेफ्ट साइड के लिए आप इसे होल्ड करोगे इन योर राइट आर्म और राइट हैंड, और इस तरह से इसे कंसीडर करना है कि करंट की डायरेक्शन आपका थंब शो करेगा। तो यहाँ पर जैसे आप देख पा रहे हो इसके अंदर एक्स पार्ट से देखना स्टार्ट करो ध्यान से, एक्स पार्ट से करंट अपवर्ड जा रहा है, यानी कि अगर आप इस पॉइंट को पकड़ोगे, क्योंकि मैंने आपको बताया था ना perpendicular to the plane of paper है, तो मान लो सपोज करो ये एंड बन रहा है, तो इस एंड को आपको ऐसे पकड़ना पड़ेगा। करंट की डायरेक्शन अपवर्ड, करंट की डायरेक्शन अपवर्ड और कर्लिंग ऑफ फिंगर, आप देखो ध्यान से क्या दिख रहा है आपको, कर्लिंग ऑफ फिंगर आपको दिखाई दे रहा होगा एंटी क्लॉकवाइज। तो यहाँ पर आप क्या करोगे, यहाँ पर आपको एंटी क्लॉकवाइज को डिनोट करना है, एंटी क्लॉकवाइज, एंटी, और देखो यहाँ पर मैंने एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन को रिप्रेजेंट कर दिया। इसका बिल्कुल अपोजिट यहाँ पर, अब यहाँ पर क्या है, करंट नीचे की तरफ आ रहा है, डाउनवर्ड आ रहा है, तो आप क्या करोगे, स्ट्रेट कंडक्टर को पकड़ोगे बिल्कुल उसी तरह से जैसे आपने लेफ्ट साइड में पकड़ा था। बस अब आपको यहाँ पर क्या करना पड़ेगा, आपको अपना हाथ इस तरह से लेना पड़ेगा, और जैसे ही आप अपना हाथ इस तरह से लोगे, क्यों लिया है, क्योंकि करंट की डायरेक्शन डाउनवर्ड है, तो thumb denotes the direction of current. और कर्लिंग ऑफ फिंगर आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे कर्लिंग ऑफ फिंगर आपके पास कैसे है, कर्लिंग ऑफ फिंगर आपके पास यहाँ पर क्लॉकवाइज डायरेक्शन में है। तो अब आप यहाँ पर देख सकते हैं कि लेफ्ट साइड पर एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन आ जाएगी मैग्नेटिक फील्ड लाइन की, और राइट साइड पर क्लॉकवाइज डायरेक्शन आ जाएगी। और इसको बड़े ही ध्यान से आपने रिप्रेजेंट करना है। इसके रिप्रेजेंटेशन के लिए आप सबसे इजी वे और सबसे बेनिफिशियल वे आपके लिए क्या रहेगा, आप यहाँ पे एक सर्कल बनाओ और यहाँ पर क्लॉकवाइज डायरेक्शन को रिप्रेजेंट करो। इस सर्कल से पता लग जाएगा कि यहाँ पर क्लॉकवाइज डायरेक्शन और आपको एरो बनाने में कोई दिक्कत नहीं आएगी। सिमिलरली यहाँ पर एंटी क्लॉकवाइज के लिए और उस तरह से यहाँ पर एरो बनाना। यहाँ पर जब सबसे बड़ी गलती होती है, बच्चे करते क्या हैं, ध्यान से सुनो। ये सपोज करो लेफ्ट साइड है, ये सपोज करो राइट साइड है, तो सर्कल ऐसे बना देंगे, सर्कल की कोई दिक्कत नहीं है, सर्कल वो बना देंगे। लेकिन जब डायरेक्शन शो करने की बात आती है, क्योंकि आपको पता है यहाँ पर एंटी क्लॉकवाइज है, तो वो डायरेक्शन इस तरह से रिप्रेजेंट कर देते हैं। ध्यान से देखो, अब यहाँ पर प्रॉब्लम क्या है, यहाँ पर प्रॉब्लम यह है कि दोनों ही साइड के एरो अपवर्ड डायरेक्शन में, जब दोनों ही डायरेक्शन एरोज इस तरह से आपके दिखाओगे तो ना तो ये क्लॉकवाइज में आता है ना ये एंटी क्लॉकवाइज में आता है। एंटी क्लॉकवाइज में कैसे आएगा, इस तरह से, यानी कि राइट साइड वाले अपवर्ड, लेफ्ट साइड वाले डाउनवर्ड, और इसका अपोजिट यहाँ पर क्लॉकवाइज है, तो क्लॉकवाइज के लिए आपको यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, इस तरह से करना पड़ेगा। मीन्स इसका बिल्कुल अपोजिट, यहाँ पे राइट साइड वाले अपवर्ड थे, यहाँ पे राइट साइड वाले डाउनवर्ड है, और यहाँ पे लेफ्ट साइड वाले अपवर्ड है, यहाँ पर आ, एक मिनट, ये नहीं, ये वाला, ये वाला डायग्राम देखो, यहाँ पर राइट साइड वाले अपवर्ड है, लेफ्ट साइड वाले डाउनवर्ड है, और यहाँ पर आपके पास क्या है, यहाँ पे राइट साइड वाले आपके पास डाउनवर्ड है, लेफ्ट साइड वाले अपवर्ड है, यानी कि एक कंप्लीट सर्कल होना चाहिए। ये क्लॉकवाइज को रिप्रेजेंट कर रहा है, ये एंटी क्लॉकवाइज को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो ये आपके पास डायग्राम बन जाएगा complete with direction of magnetic field lines in a current carrying circular coil और you can say circular loop. तो ये डायग्राम आपको समझ में आ गया होगा। इसके बाद फैक्टर, अब बारी आती है इस डायग्राम को समझने के बाद factors on which strength of magnetic field depend. तो इसके लिए सबसे पहला फैक्टर करंट रहेगा। Strength of magnetic field B, capital B is directly proportional to the amount of current flowing through the loop. जो मैग्नेटिक फील्ड है इसके अंदर, सर्कुलर लूप के अंदर, वो किस पे डिपेंड करेगी, वो डिपेंड करेगी आपके पास कि किस अमाउंट में आपका करंट फ्लो कर रहा है। Greater the amount of current, greater the magnetic field, lower the amount of current, lower the magnetic field. Second point आपके पास है the strength of magnetic field is inversely proportional to the radius of the loop. ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है, आपने इसको याद रखना है। जो स्ट्रेंथ होगी मैग्नेटिक फील्ड की वो इस लूप के रेडियस पे भी डिपेंड करती है, और कैसे डिपेंड करती है, inversely proportional. B is inversely proportional to one by R. One by R यहाँ पर आपके पास क्या है, radius, radius of the loop, इस लूप का जो रेडियस बनेगा। Lower greater the radius lower the magnetic field, और lower the radius greater the magnetic field. ये बात आपको याद रखनी है। तीसरा point, if instead of a single loop of wire we have a circular loop having n number of turns, then magnetic field is directly proportional to capital N. यहाँ पर पॉइंट क्या है, यहाँ पर पॉइंट ये है कि देखो अभी हमने यहाँ पर क्या किया था, स्ट्रेट कंडक्टर का एक ही लूप बनाया, लेकिन सपोज करो आपने स्ट्रेट कंडक्टर के दो लूप बना दिए इस तरह से, ये दो लूप बन के सपोज करो, तो उस केस में क्या होगा, तो उस केस में क्या होगा, जो मैग्नेटिक फील्ड है वो नंबर ऑफ टर्न्स के ऊपर डिपेंड करता है। जितनी ज़्यादा नंबर ऑफ टर्न्स होंगी उतना ही ज़्यादा मैग्नेटिक फील्ड होगा, lower the number of turns होंगी तो मैग्नेटिक फील्ड आपका कम होगा। ये भी आपने बात ध्यान रखनी है। और इक्वेशन वन, टू और थ्री आपके पास ये बनी थी, equation number one directly proportional to current, inversely proportional to radius, and third one is directly proportional to number of turns. इन तीनों को कंबाइन करके आपके पास फॉर्मूला बनता है magnetic field B directly proportional to I into N in divide by R.
I into capital N divide by R. और आपने ये बात ध्यान रखनी है, जो कैपिटल एन है ये रिप्रेजेंट करता है number of turns in the coil. Okay, तो ये था आपके पास कंप्लीट थर्ड क्वेश्चन, ये जो सेकंड पॉइंट बनाया हमारा magnetic field due to a current through a circular loop. तो यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट पार्ट है वो इंपॉर्टेंट पार्ट है आपका ये डायग्राम। डायग्राम आपको क्लियर हो गया होगा। उसके बाद ये तीन पॉइंट्स इंपॉर्टेंट हैं। तीन पॉइंट के बाद आपके पास, अ, factors on which strength of magnetic field depends, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और एक नंबर में ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। एक नंबर में क्वेश्चन इंपॉर्टेंट ये है कि इस कंप्लीट कॉइल के अंदर, तो एक नंबर में आपके पास क्वेश्चन ये बन जाता है कि इस पूरी सर्कुलर लूप के अंदर जो मैग्नेटिक फील्ड है वो सबसे ज़्यादा कहाँ पर है। तो आप इसका आंसर दोगे magnetic field in case of circular loop is maximum at the centre of the loop. अब वो क्यों है, अब आपको ये समझना पड़ेगा। वो इसलिए है क्योंकि सेंटर पर लेफ्ट साइड वाला पार्ट भी अपवर्ड है और इस राइट साइड का लेफ्ट पार्ट वाला भी अपवर्ड है। यानी कि यहाँ पर कहने वाली बात यह है कि दोनों ही पॉइंट की जो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस है वो सेम डायरेक्शन में है, और सेम डायरेक्शन में होने की वजह से वो क्या करते हैं, एक दूसरे को सपोर्ट करती हैं। सपोर्ट करने का मतलब क्या होता है, मैग्नेटिक फील्ड वहाँ पर सबसे ज़्यादा होता है। आंसर आप क्या लिखोगे, magnetic field in case of current carrying circular coil is maximum at the centre, centre of the loop, और you can say centre of the coil, because two magnetic field lines assist each other. ठीक है, दोनों ही क्या करती हैं, दूसरे को असिस्ट करती हैं। सपोज करो जैसे मान लो आपके पास ये एक, एक, अ, जैसे एक पेन है, इस पेन में दोनों ही साइड से दोनों मैग्नेटिक फील्ड लाइन क्या कर रही है, इसको असिस्ट कर रही हैं, सपोर्ट कर रही है, तो ये जो वाइटनर है ये ज़्यादा स्पीड के साथ ऊपर जाएगा। अगर मान लो मैं यहाँ पर एक साइड से इसको अपवर्ड पुश कर रहा हूँ और इस साइड से डाउनवर्ड, तो ये नहीं जाएगा, ये ऐसे घूमता रहेगा। ठीक है, तो ये सिर्फ समझाने के लिए आपको बताया, बस आपने ध्यान रखना है सर्कुलर लूप के अंदर मैग्नेटिक फील्ड सबसे ज़्यादा सेंटर पे होता है। क्यों होता है? Because two magnetic field lines assist each other. Okay, तो यहाँ पर हमारा करंट कैरिंग सर्कुलर लूप वाला क्वेश्चन कंप्लीट हो जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट है, तीन नंबर से पाँच नंबर तक में ये आ सकता है। अगर ये क्वेश्चन फाइव मार्क्स में आपके पास आता है तो आप इस कंप्लीट ढाई पेज जो मैंने आपको यहाँ पर बताए हैं, एक पेज आपके पास कंप्लीट ये रहेगा, एक पेज आपके पास कंप्लीट ये रहेगा और हाफ पेज आपके पास ये रहेगा। ये दो पेज आपको यहाँ पर कंप्लीट लिखने होंगे। ठीक है, थर्ड पार्ट यानी कि इसी तरह से आज की वीडियो का सेकंड पार्ट, लेकिन टॉपिक के according third part, magnetic field due to a current in a solenoid. अब पहले केस में हमने स्टडी किया था स्ट्रेट कंडक्टर को, सेकंड केस में हमने स्टडी किया सर्कुलर लूप को, थर्ड केस हमारे पास बन गया सोलेनॉइड। तो स्ट्रेट कंडक्टर आपको क्लियर है, एक स्ट्रेट कंडक्टर इस तरह से, ठीक है, क्लियर है। ये सर्कुलर लूप आ गया आपके पास। अब बारी आती है सोलेनॉइड। आपको सोलेनॉइड को समझना है। अब सोलेनॉइड क्या होता है इस तरह से आप समझ सकते हो। पहले डेफिनेशन फिर आपको समझाता हूँ complete. A solenoid is a coil, क्या होती है, कॉइल होती है of large number of turns of insulated copper wire wrapped closely in the shape of a cylinder.
डेफिनेशन आपके पास ये है, a solenoid is a coil of large number of turns of insulated copper wire wrapped closely in the shape of cylinder. आप इसे डायग्राम के पॉइंट ऑफ व्यू से इस तरह से रिप्रेजेंट करते हो। एक्चुअली में क्या होता है, एक्चुअली में ये इसको समझने के लिए आपको एक सिचुएशन समझनी पड़ेगी। इसके लिए आपको क्या कैसे समझना पड़ेगा, ध्यान से देखो। जैसे मान लो हमारे पास ये एक सिलेंडर फॉर्म है, एक पेन है मेरे पास। हम मैं क्या करूँगा, एक कॉपर, ये सपोज करो कॉपर वायर है, इस कॉपर वायर को इस पेन के चारों तरफ रैप कर दूंगा। रैप, ये इस तरह से रैप कर दिया ना, तो जो आपको इस समय ये सर्कल स्पाइरल फॉर्मेशन नज़र आ रही है, ये स्पाइरल, ये आपके पास क्या है, एक सोलेनॉइड का काम करती है। ठीक है, ये कॉइल वन को रिप्रेजेंट करता है, ये कॉइल टू को रिप्रेजेंट करता है, ये कॉइल थ्री को रिप्रेजेंट करता है। ठीक है, तो जब भी किसी, अब देखो जैसे मान लो इसको पेन को अगर निकाल दिया जाए तो ये आपके पास बन, बच, बन गई है ना, तो ये जो पार्ट आपके पास बना, जैसे टेलीफोन की वायर होती है, लैंडलाइन टेलीफोन की जो वायर होती थी, उस तरह से जो आपके पास एक कंस्ट्रक्शन बनती है वो आपके पास बनती है सोलेनॉइड। तो इस तरह से आप इसे बनाते हो। अब इस तरह से बनाते समय आपने इसमें दो बातों का, एक बात का ध्यान रखना है, वो ध्यान ये रखना है कि एक कॉइल, जैसे मान लो ये एक कॉइल को रिप्रेजेंट कर रहा है, इस कॉइल का राइट हैंड साइड वाला पार्ट डॉटेड होगा और लेफ्ट हैंड साइड वाला पार्ट सॉलिड फॉर्म में आपको बनाना है। ये बात आपने ध्यान रखनी है। राइट हैंड साइड वाला पार्ट डॉटेड और लेफ्ट हैंड साइड वाला पार्ट सॉलिड बनाना। अब ये सॉलिड में क्यों बनाना है, अब इस बात को समझो। जैसे मैंने आपको दिखाया कि एक पेन है, इस पेन के चारों तरफ मैं इस वायर को ऐसे वाउंड कर देता हूँ, तो अब इसके अंदर डॉटेड पार्ट कौन सा है और सॉलिड पार्ट कौन सा है, आपको ये समझना है। अब आपको ये समझना है कि देखो ये वाला एक, इसके अंदर क्या है, एक पार्ट आपके पास ये है जो सामने से आपको दिखाई दे रहा है, और एक इसकी बैक साइड होती है, जैसे मान लो ये रहा अंदर की तरफ, ठीक है ना। तो ये जो सॉलिड पार्ट है, यानी जो फ्रंट वाला पार्ट है जिसे आप देख पा रहे हो, ये रहेगा आपका लेफ्ट साइड में और सॉलिड फॉर्म के अंदर। और जो इसके बैक है, जो इसके पीछे देखो, जब जहाँ मेरी फिंगर इस समय है ना पीछे की साइड से देखो यहाँ पर भी एक पार्ट है ना, तो ये पार्ट आपको दिखाई नहीं देगा, अभी तो ट्रांसपेरेंट पेन है इसलिए आपको दिखाई दिया है। सपोज करो ट्रांसपेरेंट पेन ना होता तो इसका जो बैक साइड वाला पार्ट है वो आपको दिखाई नहीं देता। तो जो पार्ट आपको नहीं दिखाई दे रहा है वो हमने किस फॉर्म में बनाना है, वो हमें डॉटेड फॉर्म में बनाना है। इस बात का आपने यहाँ पे ध्यान रखना है। ठीक है, क्लियर हो रही है बात, सोलेनॉइड क्या होता है। अब बस हमने करना क्या है, सोलेनॉइड के इन दोनों एंड की तरफ, एक एंड ये रहा, एक एंड ये रहा, इन दोनों एंड की तरफ हमने क्या जोड़ना है, बैटरी जोड़ देनी है, और जो हमारा काम है मैग्नेटिक फील्ड वाला वो हमें ऑटोमेटिकली ऑब्जर्व हो जाएगा। तो जनरली एक लाइन यहाँ पे सोलेनॉइड के बारे में और नोट कर लेते हैं। Generally the length of solenoid is much greater than as compare to its diameter, यानी कि जैसे हमारे पास ये सोलेनॉइड है तो ये बनेगी इसकी लेंथ और ये बनेगा इसका डायमीटर। तो लेंथ जो है वो ग्रेटर होनी चाहिए आपके डायमीटर से। ठीक है, तो अब बारी आती है इसका नेक्स्ट पार्ट जो हमारा कंसेप्ट के अकॉर्डिंग है। तो हम क्या करेंगे, जैसे मैंने सोलेनॉइड बनाई थी, सोलेनॉइड बनाने के बाद मैंने दो एंड को बैटरी से कनेक्ट कर दिया। ये स्विच, ये रियोस्टेट या फिर वेरिएबल रेसिस्टेंस और एमीटर सिर्फ और सिर्फ एक डायग्राम को अच्छा बनाने के लिए है। ओवरऑल हमारे पास क्या है, सिर्फ और सिर्फ एक सोलेनॉइड थी और हमने क्या किया, उसको बैटरी से कनेक्ट कर दिया। यहाँ पर आपको प्रॉपरली दिखाया गया है, ये जो ए बी है, ये ए बी क्या है, एक इंसुलेटेड सिलेंडर कार्डबोर्ड शीट है और उसके चारों तरफ मैंने क्या किया था, जैसे पेन को, जैसे मैंने डाटा केबल को रैप किया था, वैसे ही मैंने यहाँ पर उसे वायर को रैप करके आपको शो कर दिया है। और ध्यान क्या रखना है, राइट हैंड साइड वाला पार्ट डॉटेड होना चाहिए, लेफ्ट हैंड साइड वाला पार्ट सॉलिड होना चाहिए। ये बात आपने यहाँ पे ध्यान रखनी है। तो अब होगा क्या, जैसे ही मैं यहाँ पर इसको बैटरी से कनेक्ट कर दूंगा और की को ऑन कंडीशन में ले आऊँगा, सर्किट को मैं क्लोज कर दूंगा, तो क्या होगा, मैग्नेटिक फील्ड लाइंस आपको दिखनी स्टार्ट हो जाएंगी। इस केस में मैग्नेटिक फील्ड लाइंस हम आयरन फाइलिंग को स्प्रिंकल करके नहीं शो करेंगे। करना चाहें तो हम कर सकते हैं, लेकिन उससे हमारा जो डायग्राम है काफ़ी टिपिकल हो जाएगा। सीबीएसई में, एनसीईआरटी बुक्स में इतना टिपिकल डायग्राम आपको बनाने की जरूरत नहीं है। सिर्फ और सिर्फ आपने क्या करना है, आपको ये बात ध्यान रखनी है कि now this solenoid, यानी कि ये वाली जो सोलेनॉइड है, इसके अंदर जो मैग्नेटिक फील्ड होती है, मैग्नेटिक फील्ड जो लाइन होंगी वो आपकी बिल्कुल सिमिलर टू बार मैग्नेट होंगी। ये बात आपने ध्यान रखना है, सिमिलर टू बार मैग्नेट। तो जैसे बार मैग्नेट में मैंने, जैसे बार मैग्नेट में जो हमने इलेक्ट मैग्नेटिक फील्ड बनाई थी, बिल्कुल वैसे ही मैग्नेटिक फील्ड हम यहाँ पर बना देंगे। इस सोलेनॉइड के अंदर हम चार लाइन, चार लाइन ड्रॉ कर सकते हैं, सिक्स लाइन ड्रॉ कर सकते हैं, तीन अपवर्ड से ज्वाइन कर देंगे और तीन डाउनवर्ड से ज्वाइन, उनको ज्वाइन कर देंगे। और ज्वाइन करते समय ध्यान रखना है आपने, never ever intersect each other, never ever intersect each other. कहीं पर भी उन्हें हमने कट नहीं करना, कहीं पर हमने उनको टच नहीं कराना। टच क्यों नहीं कराना, इसका रीज़न भी हम फर्स्ट वीडियो में स्टडी कर चुके हैं, यहाँ पर उसको दोबारा स्टडी करने की जरूरत नहीं है। तो ये इसके कुछ थ्योरी के पॉइंट्स हैं, इनको डिस्कस कर लेते हैं। आप इसका पूरा कंप्लीट स्क्रीनशॉट लेकर नोट्स बनाकर फिर एक एक लाइन को समझने की कोशिश करना। The pattern of the magnetic field lines around a current carrying solenoid is as shown in the given figure. इस तरह से मैंने आपको मैग्नेटिक फील्ड लाइंस को रिप्रेजेंट यहाँ पर करवा दिया। As the electric current in each circular loop of a solenoid coil flows in the same direction, the magnetic field of all the loops are added up and as a result the magnetic field inside the solenoid becomes a strong field. यहाँ पर आपको क्या कहा गया है फर्स्ट सेकंड पॉइंट में, सेकंड पॉइंट में आपको ये कहा गया है कि जो करंट की डायरेक्शन है सर्कुलर लूप के अंदर, वो एक ही डायरेक्शन के अंदर है और उसी वजह से एक लूप की मैग्नेटिक फील्ड लाइन, दूसरे लूप की मैग्नेटिक फील्ड लाइन, तीसरे लूप की मैग्नेटिक, सारी की सारी आपस में एडअप हो जाती हैं और जो इनसाइड जो है वो ज़्यादा स्ट्रॉन्ग मैग्नेटिक फील्ड को प्रोड्यूस करती हैं।
The field pattern of a solenoid is similar to the field pattern around a bar magnet. ये बात मैं आपको पहले बता चुका हूँ। सोलेनॉइड के लिए जो मैग्नेटिक फील्ड की लाइंस होंगी और जो बार मैग्नेट के लिए मैग्नेटिक फील्ड की लाइंस होंगी वो बिल्कुल सिमिलर हैं। फर्स्ट वीडियो में हमने बार वीडियो की बार मैग्नेट की स्टडी कर रखी है, उसी को हमने यहाँ पर अप्लाई करना है। अगर ये वाली आपको अभी क्लियर नहीं हो रही है तो आप फर्स्ट वीडियो को देख लेना, वहाँ से आपको क्लियर हो जाएगी। और डायरेक्शन, डायरेक्शन के जो एरोज हैं वो भी सिमिलर पैटर्न को फॉलो करेंगे, means outside the magnet north to south और inside the magnet south to south pole to pole to north pole. Clear है? अब यहाँ पर एक पॉइंट ये है कि आपको कैसे पता लगेगा कि ये साउथ पोल है या नॉर्थ पोल है, तो इसके लिए आपको समझना पड़ेगा हमारे ये कुछ रूल्स। ये फर्स्ट पॉइंट आपको समझना पड़ेगा, इससे आपको पता लग जाएगा कि मैंने यहाँ पर साउथ पोल क्यों बनाया है और यहाँ पर नॉर्थ पोल क्यों बनाया है, ये आपको क्लियर हो जाएगा। The end of solenoid coil where current is seen to be flowing in clockwise direction act as south pole. Circular solenoid के अंदर जो लूप आपकी बन रही है, जिस लूप से आप देख रहे हो, अगर लूप के अंदर करंट की डायरेक्शन क्लॉकवाइज है तो साउथ पोल बनेगा और अपोजिट यानी कि एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन है तो आपका नॉर्थ पोल बनेगा। स्क्रीनशॉट आप इसका कंप्लीट ले लो और उसके बाद इसको समझने की कोशिश करना। The end of solenoid coil where current is seen to be flowing in a clockwise direction, अगर करंट की डायरेक्शन क्लॉकवाइज है तो साउथ पोल और अगर एंटी क्लॉकवाइज है तो नॉर्थ पोल। अब इसको भी आप समझ लीजिए ध्यान से थोड़ा सा, और आपको समझा देता हूँ मैं। जैसे ये हमारा पेन था, मैंने आपको पहले ही बताया था, इस डायग्राम के अकॉर्डिंग, इस डायग्राम के अकॉर्डिंग फर्स्ट कॉइल को देखते हैं। फर्स्ट कॉइल हमारे पास ये वाली है, ठीक है, ये हमारे पास है फर्स्ट कॉइल। फर्स्ट कॉइल किस तरह से आ रही है अब आपको ये समझना पड़ेगा। फर्स्ट कॉइल हमारे पास कंडक्टर की बैक साइड से आ रही है और फिर इस तरह से फ्रंट साइड से आ रही है। बस आपको ये पार्ट समझना है, ठीक है। Dotted back side, front solid side, फिर इस तरह से ऐसे चलता जाएगा। क्लियर है बात आपको? अब आपको क्या करना है, फर्स्ट लूप को देखना है, यानी कि इस पार्ट को देखना है, और इस पार्ट को देखना कैसे, इस पार्ट को ऐसे देखना है, सामने से देखो। अब करंट की डायरेक्शन को समझने की कोशिश करो। करंट आ रहा है इस वायर से, इस वायर से करंट आएगा, आएगा, आएगा और इस तरह से मुड़ गया। तो करंट की डायरेक्शन आपके पास क्या हुई खुद समझो। यहाँ से करंट आ रहा है, फिर बैकवर्ड, फिर फ्रंट। करंट की डायरेक्शन आपके पास क्या बन रही है, आपको दिख रहा है यहाँ पर क्लॉकवाइज बन रही है। क्लॉकवाइज डायरेक्शन है, इसीलिए फर्स्ट लूप के पास हमने क्या किया है, साउथ पोल बना दिया है, एस यहाँ पे रिप्रेजेंट कर दिया है और उसका अपोजिट लास्ट कॉइल पर नॉर्थ पोल आपका जनरेट हो जाएगा। तो फर्स्ट पॉइंट आपको क्लियर हो गया होगा। फर्स्ट पॉइंट में सिर्फ ये बताया गया है कि how to determine पोल या how to Define pole around a coil. अगर कॉइल के थ्रू करंट की डायरेक्शन क्लॉकवाइज है तो साउथ पोल, और अगर एंटी क्लॉकवाइज है तो नॉर्थ पोल। अब बारी आती है सेकंड पॉइंट। सेकंड पॉइंट में आपको सिर्फ ये बताया गया है कि जैसे बार मैग्नेट के अंदर जो हमने स्टडी किया था, inside the bar magnet magnetic field line क्या थी आपकी, पैरेलल थी और इसीलिए यूनिफॉर्म थी। उसी तरह से यहाँ पर the magnetic field line inside the solenoid are in the form of parallel straight line and representing uniform magnetic field, और इसलिए क्या करती हैं वो यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड को रिप्रेजेंट करती हैं। तो सोलेनॉइड के लिए हमने इसका स्ट्रक्चर डायग्राम हमने पढ़ लिया, उसके अंदर जो थ्योरी के पॉइंट्स थे हमने थ्योरी के सारे पॉइंट्स पढ़ लिए हैं। अब बारी आती है इसका सबसे important part, strength of magnetic field inside a solenoid. तो ये रिप्रेज-, तो ये डिपेंड करता है आपके सिर्फ दो ही पॉइंट्स पर। फर्स्ट पॉइंट आपके पास एज यूजुअल करंट है। Magnetic field B is directly proportional to the current flowing through the solenoid. B is directly proportional to I, इसे हम नाम दे देंगे equation number one. If current increases magnetic field increases, if current decreases magnetic field decreases. Second point आपके पास बनेगा magnetic field B is directly proportional to, यहाँ पर ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है याद रखना आपको, number of turns per unit length, number of turns per unit length that is, यानी कि हो हुआ ये टर्म क्या बनी हमारे पास, ये टर्म हमारे पास बनी small N, small N is equal to capital M N divide by L. ये क्या बोला जाएगा आपका, ये बोला जाएगा number of turns per unit length बोला जाएगा। तो ये किसके प्रोपोर्शनल होता है, directly proportional to magnetic field, यानी magnetic field is directly proportional to small N which is nothing but number of turns per unit length. If small n increases B increases, if small n decreases B decreases. अब थर्ड पॉइंट सिर्फ एक थ्योरी वाला पॉइंट है, इसमें इक्वेशन पे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। जैसे ये हमारे पास इक्वेशन नंबर वन आई थी, ये इक्वेशन नंबर टू आई थी, हम इन दोनों इक्वेशन को क्लब कर देंगे और हमारे पास बन जाएगा B is directly proportional to I into small N. और ये बात यहाँ पे ध्यान रखनी है कि सोलेनॉइड में आपने स्मॉल एन को यूज़ करना है, सर्कुलर लूप में आपका कैपिटल एन यूज़ होता है। और डिफरेंस क्या है, small, uh, capital N just number of turns, ये क्या है, जस्ट नंबर ऑफ टर्न्स को रिप्रेजेंट करता है। लेकिन जो स्मॉल एन है वो किसे रिप्रेजेंट करता है, number of turns per unit length, ये चीज़ इस चीज़ को रिप्रेजेंट करता है। थर्ड पॉइंट हमारे पास थ्योरी वाला है। थर्ड पॉइंट थ्योरी में क्या है, if a rod of iron और steel is introduce as the core material. जैसे हमने यहाँ पे डिस्कस किया था कि यहाँ पर हमने यहाँ पर एक कार्डबोर्ड सिलेंडर लिया था, जैसे होम फॉइल होता है ना, वैसे ही कार्डबोर्ड का सिलेंडर टाइप लिया था। लेकिन अगर हम इस कार्डबोर्ड के सिलेंडर की जगह आयरन कोर मटेरियल लें, ये कोर मटेरियल बन जाता है। क्यों बन जाता है? क्योंकि इस कॉइल के अंदर से ये पास हो रहा है, इसलिए कोर मटेरियल बन जाता है। तो कार्डबोर्ड की जगह अगर हम यहाँ पर आयरन का ले लें तो क्या होगा, तो ये जो मैग्नेटिज्म प्रोड्यूस कर रहा है, यहाँ पर जो मैग्नेटिज्म प्रोड्यूस होगा वो बहुत ज़्यादा होगा as compare to this simple cardboard coil.
ठीक है, तो if a rod of iron और steel is introduce as a core material inside the solenoid then the magnetic field generated increase by a large factor. बहुत ज़्यादा ये फैक्टर से ये इंक्रीज कर जाती है और ये इतना ज़्यादा होता है कि थाउजेंड टाइम्स भी हम इसे बोल सकते हैं, यानी मैग्नेटिक फील्ड जो है वो थाउजेंड टाइम से भी ज़्यादा इंक्रीज कर जाती है। ठीक है, और इस सिचुएशन में एक स्पेशल टर्म आ जाती है, इस सिचुएशन में सोलेनॉइड को हम क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रोमैग्नेट बोलते हैं। तो एक छोटा सा टॉपिक और जनरेट हो जाता है सोलेनॉइड से ही कि what is electromagnet, और इसके बारे में अगर पास ये जो भी थ्योरी मैंने आपको यहाँ पे दी हुई है, यहाँ से रिगार्डिंग आपके पास कोई ना क्वेश्चन आ जाए तो आप उसका आंसर दे सकते हो। तो सबसे पहले definition, an electromagnet is a solenoid coil that gets magnetise, that is it becomes a magnet due to flowing, due to flow of current. यानी कि इलेक्ट्रोमैग्नेट क्या होता है, एक सोलेनॉइड ही है, बस उसमें फ़र्क क्या है, जस्ट अगर सिंपल कार्डबोर्ड शीट है, जस्ट सिंपल कार्डबोर्ड का एक कोर मटेरियल है, कोर मटेरियल आप समझ लो, दोबारा से देख लो यहाँ पर, ये जो पार्ट है इसे कोर मटेरियल बोलते हैं। अगर ये कोर मटेरियल सिंपल कार्डबोर्ड का है तो वो सोलेनॉइड है, और अगर उसके अंदर हम आयरन की रोड डाल देते हैं तो वो क्या बन जाएगा आपके पास, इलेक्ट्रोमैग्नेट बन जाएगा। इसीलिए सोलेनॉइड और इलेक्ट्रोमैग्नेट का मैक्सिमम पार्ट सेम है। देखते हैं कौन कौन सा पार्ट आगे सेम है, बताता हूँ मैं आपको। It work on the principle of magnetic effect of current. ये किस पे डिपेंड करता है, ये मैग्नेटिक इफेक्ट ऑफ करंट पे डिपेंड करता है, means magnetism due to current. अब इसमें क्या है, डायग्राम कंप्लीट बिल्कुल वैसे ही सोलेनॉइड की तरह यहाँ पर रिपीट होगा। It consist of a long insulated copper wire wound around a soft iron core. The magnetic effect remains only till the current is flowing through the solenoid. तो जो कोर मटेरियल है यानी कि आयरन है, वो मैग्नेट की तरह सिर्फ तब तक बिहेव करेगी जब तक आपका करंट फ्लो करेगा, और जैसे ही करंट आपका रुक जाएगा वो उसका मैग्नेटिज्म पावर जो है वो भी क्या हो जाएगा, रुक जाएगा, लॉस्ट हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पर एक टर्म आती है रिटेंटिविटी, वो यहाँ पर आपको नहीं डिस्कस करनी है। वो कई बार मटेरियल के ऊपर भी डिपेंड करता है कि जो मटेरियल है मैग्नेटाइज जो हुआ है वो कितनी जल्दी मैग्नेटिज्म को लूज़ करता है या कितनी जल्दी वो डीमैग्नेटाइज होता है। तो वो आप हायर क्लासेस में पढ़ोगे, उसके बारे में यहाँ पे कुछ पढ़ने की जरूरत नहीं है, बस आपको ये ध्यान रखना है electromagnet is just like a solenoid and behave as a magnet तब तक जब तक करंट फ्लो कर रहा है। डायग्राम सेम एज सोलेनॉइड, जैसे सोलेनॉइड का आपने डायग्राम बनाया था बिल्कुल इस तरह से, बिल्कुल उसी तरह से आपको बनाना है, बस यहाँ पर आप क्या करोगे, आयरन कोर को मेंशन कर दोगे। ठीक है, इसके बाद soft iron is used for making, यानी कि यहाँ पे इलेक्ट्रोमैग्नेट के आपके पास पार्ट आ रहे हैं। Soft iron is used for making electromagnet और टेम्परेरी मैग्नेट, यानी कि जो अगर आपको टेम्परेरी मैग्नेट बनाना है और इलेक्ट्रोमैग्नेट अगर आपको बनाना है तो इसके लिए क्या यूज़ करोगे आप, सॉफ्ट आयरन को as a core material use करोगे। अब यहाँ पर एक पॉइंट समझ लेते हैं, टेम्परेरी मैग्नेट। टेम्परेरी मैग्नेट क्या होता है? टेम्परेरी मैग्नेट वो होते हैं जो सिर्फ और सिर्फ करंट की प्रेजेंस में मैग्नेट की तरह बिहेव करते हैं। Only temporary magnets are those magnet which behave या which show magnetism only in the presence of current. और जैसे ही करंट आप रोक दोगे they will demagnetise. इसके बाद इसका यूज इस पॉइंट ऑफ व्यू से, an electromagnet is used in electric bell, electric motor and telephone etcetera. Giant electromagnets are, यानी कि बड़े इलेक्ट्रोमैग्नेट जो हैं वो यूज़ होते हैं क्रेन के अंदर, in cranes to lift machinery and other parts. ठीक है, तो जो बड़े साइज़ के इलेक्ट्रोमैग्नेट हैं वो आपके फैक्ट्रीज में यूज़ होते हैं मशीनरी पार्ट और दूसरे पार्ट्स को उठाने के लिए क्रेन के अंदर, और छोटे पार्ट जो हैं वो इलेक्ट्रिक बेल, मोटर और टेलीफोन वगैरह में यूज़ होते हैं। तो ये आपके पास छोटा सा पार्ट था इलेक्ट्रोमैग्नेट का। क्लियर होगी बात ये। अब इलेक्ट्रोमैग्नेट से रिलेटेड एक छोटा सा पार्ट एक एक्टिविटी वाइज देख लेते हैं, समझने की कोशिश करते हैं। सिंपल सा है, इसलिए घर पर अवेलेबल था मटेरियल, तो देख लेते हैं। यहाँ पर एक पिन थी, पिन, तो जैसे यहाँ पर ये एक ऑल पिन है मेरे पास, और ये मेरे पास एक आयरन नेल, और इसके ऊपर मैंने क्या किया है, सॉफ्ट कॉपर वायर को वाउंड कर दिया है। इस समय ये इंसुलेटेड फॉर्म में नहीं है। तो देखो यहाँ पर ये जो आयरन है, मैं इसको इससे टच करा रहा हूँ और ये इसको देखो इस तरह से पकड़ तो रहा है, लेकिन इसको जल्दी से लूज़ कर देता है। क्यों लूज़ कर देता है? क्योंकि इसको मैं पहले टेस्ट कर चुका हूँ, हल्का सा मैग्नेटिज्म इसके अंदर अभी भी बाकी है, लेकिन देखो ज़्यादा अमाउंट में नहीं कर पा रहा, जस्ट देखो, देखो है ना, कुछ खास नहीं है। लेकिन जैसे ही इसके थ्रू, इस कॉपर वायर के थ्रू हम करंट पास करेंगे, करंट कैसे पास करेंगे? इस सेल की हेल्प से, तो ये क्या करेगा, इसका मैग्नेटिज्म पावर बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। ठीक है, इसको देखने की, समझने की कोशिश करना आप लोग। ये मैंने इसको, इसके दोनों एंड को जोड़ दिया। अब दोनों एंड को जोड़ने से इसके अंदर, यानी जो ये आयरन नेल है, इसके अंदर जो है बहुत ज़्यादा अमाउंट में मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस हो गया। देखो आप समझने की कोशिश करना भी, ये देखो अब नहीं छोड़ रहा है ना, पहले टच कर रहा था छोड़ रहा था, टच कर रहा छोड़ रहा, लेकिन अब नहीं छोड़ रहा। इसको अगर हल्का सा हिलाएंगे भी, शेक भी करेंगे, तब भी इसको नहीं छोड़ रहा है। क्यों? क्योंकि इस समय इसके अंदर, इस आयरन नेल के अंदर बहुत ज़्यादा अमाउंट में मैग्नेटिक फील्ड, मैग्नेटिज्म आ चुका है। देखो ध्यान से, पकड़ रहा है ना, छोड़ भी नहीं रहा। पहले क्या कर रहा था, सिर्फ टच कर रहा था और छोड़ रहा था। क्यों? क्योंकि इसके में कुछ अमाउंट में मैग्नेटिज्म अवेलेबल था, ज़्यादा अमाउंट में मैग्नेटिज्म अवेलेबल नहीं था। लेकिन इस समय देखो मैग्नेटिज्म कितना ज़्यादा इसके अंदर आ गया। तो ये क्या है, एक सिंपल सा पार्ट है जिससे मैंने ये रिप्रेज-, ये शो किया कि दिस करंट कैरिंग कंडक्टर, ये जो आयरन पार्ट है, now this will behave as a magnet and strong magnet. पहले सिर्फ टच कर रहा था, छोड़ रहा था। देखो जैसे अभी भी, क्योंकि मैंने एंड को इसका ब्रेक कर दिया है, तो देखो यहाँ पर पकड़ रहा है लेकिन छोड़ भी देगा, हल्का सा शेक करेंगे छोड़ देगा। देखो पकड़ लिया, शेक किया, हल्का सा छोड़ दिया।
पकड़ा। अब इसकी मैग्नेटिज्म पावर क्या है, धीरे धीरे ख़त्म हो रही है क्योंकि करंट को काफ़ी देर हो हमने यहाँ पे रोक दिया। लेकिन जैसे हम इसे बैटरी के एंड से जोड़ेंगे, दोबारा देख लेते हैं, और उसके बाद जो इसके अंदर मैग्नेटिज्म प्रोड्यूस होगा वो बहुत ही ज़्यादा अमाउंट में होगा और शेक करने पर भी नहीं छोड़ेगा। देखो अब नहीं छोड़ रहा क्योंकि मैग्नेटिज्म पावर जो है इसमें बहुत ज़्यादा आ गई है। और मैं आपको यहाँ पर फील नहीं करवा पा रहा, लेकिन इसके अंदर हीटिंग इफेक्ट भी आ गया। मेरे हाथों को थोड़ा थोड़ा गर्म फील होना स्टार्ट हो गया। क्यों? क्योंकि इस करंट, क्योंकि इस कॉइल के थ्रू करंट फ्लो कर रहा है और हीटिंग इफेक्ट अब हल्का हल्का प्रोड्यूस होना स्टार्ट हो गया। ओके, इसी के साथ आज का लेक्चर ख़त्म करते हैं। Thank you very much.